जुकाम द्रव्य संग्रह ग्रंथ का स्वाध्याय चल रहा है। कल तक हमने चारित्र के बारे में जाना। इसमें तीन अध्याय हैं। पहले अध्याय में जीव अजीव दो द्रव्यों की चर्चा के साथ में अजीब द्रव्यों की चर्चा करी और उसके बाद में द्वितीय अध्याय में सात तत्वों का विवेचन किया और तृतीय अध्याय में सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, इन तीनों मोक्ष मार्ग हैं, इनका कथन किया। अब जो दो प्रकार का चारित्र, निश्चय चारित्र और व्यवहार चारित्र, जो पूर्व की गाथाओं में हमारे बीच में रखा गया था कि पांच समिति रूप, पांच महाव्रत रूप और तीन गुप्ती रूप, जो व्यवहार चारित्र हमारे बीच में बताया गया था। और उसके बाद निश्चय चारित्र को, अर्थात जो बहिरंग और अंतरंग की जो क्रियाएं हैं, जो अंतरंग और बहिरंग की क्रियाएं जो कि संसार को बढ़ाने वाली हैं, संसार के कारण हैं, ऐसे संसार के बढ़ाने वाली क्रियाओं को जो नष्ट करके अपने आत्मचिंतन मनन में रहते हैं, उसको निश्चय चारित्र कहा। उन्हीं व्यवहार और निश्चय चारित्र से जो युक्त होते हैं, वे जीव ध्यान का अभ्यास करने में सक्षम है। जो पांच इंद्रियों के विषयों में लगा हुआ है, पांच इंद्रियों के विषयों को जो नहीं छोड़ पा रहा है, उसको ध्यान की स्थिति और ध्यान का अभ्यास नहीं बन सकता है। तो आचार्य भगवंत जो ध्यान का अभ्यास किया जाता है, तो ध्यान का अभ्यास किसको होता है, कौन ध्यान कर सकता है, ये भेद विज्ञान करने वाले, वेद विज्ञान की चर्चा करने वाले, आत्म स्वरूप की चर्चा करने वाले, आत्मचिंतन करने वालों को द्रव्य संग्रह की ये सैतालीस नंबर की गाथा अच्छे से समझ लेना चाहिए। इस गाथा का भाव अगर उनके हृदय में, अंतःकरण में यदि आ जाए तो निश्चित ही वे दिगंबर अवस्था को प्राप्त होकर यथार्थ में अपने आत्म कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। क्योंकि जब तक हमारे पास में बाहर का टिकट नहीं होगा, जब तक हमारे पास में बाहर की परमिशन अंदर में जाने की नहीं होगी, तब तक हम अंतरंग आत्म तत्व को प्राप्त नहीं हो सकते हैं। संसार मार्ग में भी देखा जाता है कि चाहे छोटा स्थान हो चाहे बड़ा स्थान हो, उसके अंदर प्रवेश करने के लिए भी एक सामान्य टिकट जो निर्धारित रहता है, उस टिकट को अनिवार्य रूप से खरीदना पड़ता है। चाहे वो दस रुपए का टिकट हो, चाहे दस हजार रुपए का टिकट हो। अब आप सोचेंगे कि हम हजार रुपए खर्च कर रहे हैं, बीस हजार रुपए खर्च करने की सामर्थ्य हमारे पास में है और दस रुपए का टिकट लेने की क्या आवश्यकता है। तो आपको दस रुपए का टिकट नहीं है तो उस सुविधा आपको जो दस रुपए में मिल रही है वह प्राप्त नहीं होगी, भले ही आपने हजार रुपए का टिकट लिया हो। हजार रुपए का टिकट लेंगे हजार रुपए की सुविधा मिलेगी, दस रुपए का टिकट लेंगे दस रुपए की सुविधा मिलेगी। ऐसे ही आपको मोक्ष मार्ग में लगना है और मोक्ष मार्ग को प्राप्त होना है। तो मोक्ष मार्ग में लगने के लिए, मोक्ष मार्ग का टिकट पाने के लिए आपको जो दो प्रकार का चारित्र बताया गया है, निश्चय चारित्र और व्यवहार चारित्र, उन दोनों को पालन करने वाले मुनिराज ही वास्तविक उनके पास में टिकट है और वही मोक्ष के और ध्यान के पात्र हैं। तो बड़े ध्यान से देखिएगा, ये गाथा हमारे हृदय में जो गंदगी भरी हुई है, जो हमारा अंतःकरण मलिन है, जो हमारे अंतःकरण में अपवित्रता है, उस अपवित्रता को पवित्र बनाने के लिए ये गाथा बहुत उपयोगी है।
आचार्य भगवंत कहते हैं, दुविहम मौके जाने पाऊ नदी जमुणी नियमा तमहा पयत चित्ता जूयम जाणम समव सहे। दुविहम मौके जाने पाऊ नदी जमुणी नियमा तमहा पयत चित्ता जूयम जाणम समब सहे। आचार्य भगवंत कहते हैं कि जिस कारण से, जब माने जिस कारण से, मुनि माने मुनिराज, जो भगवंत मुनिराज हैं वे दुविहम्पी दोनों प्रकार के, दोनों प्रकार के माने निश्चय चारित्र और व्यवहार चारित्र। ध्यान रखना, जो दोनों प्रकार के चारित्र हैं, आचार्य भगवंत क्या कह रहे हैं संक्षेप में समझना। मोक्ष के हेतु, वे मोक्ष के हेतु हैं, मोक्ष के कारण हैं। अगर आपके पास में व्यवहार चारित्र नहीं है तो कभी भी मोक्ष की प्राप्ति आपको होने वाली नहीं है। तो वो दोनों प्रकार का जो चारित्र है दुविहम्पी, जो दोनों प्रकार का चारित्र है, व्यवहार चारित्र और निश्चय चारित्र, मोक्ष के हेतु मोक्ष के कारणों को जाने, ध्यान में जो मोक्ष के कारण है, सोचिए आप, जो मोक्ष के कारण है उन्हीं का ध्यान करना है, उन्हीं को ध्यान में लेकर आना है। उनको ध्याने माने ध्यान में, नियम माने नियम से पाऊ नदी प्राप्त कर लेता है। अगर ध्यान करता है तो वो दोनों प्रकार के जो चारित्र है, जो मोक्ष के कारण और हेतु हैं, उनको वह प्राप्त कर लेता है। और प्राप्त करने के बाद तमहा माने उस कारण से, माने निश्चय और व्यवहार चारित्र उसके बाद होने से पयत चित्ता, प्रयत्न चित्त होकर, माने पुरुषार्थ कर कर, प्रयत्न चित्त होकर पुरुषार्थ कर कर जूयम झाणम, तुम सब ध्यान का समब सह अच्छी तरह से अभ्यास करो। आचार्य भगवंत आप सबसे कह रहे हैं, निवेदन कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हो कि हे भव्य जीवो, आपने व्यवहार चारित्र को और व्यवहार निश्चय चारित्र को जान लिया है, उन दोनों कारणों को ध्येय बनाकर अपने लक्ष्य में रखकर मुनि कहा है, मुनि, गृहस्थ नहीं कहा, श्रावक नहीं कहा, अंकल जी नहीं कहा, भाई साहब नहीं कहा, मुनि कहा है, मुनि। बे मुनिराज जो दोनों प्रकार का चारित्र को जान करके, समझ करके जो मोक्ष का कारण है, उसके बिना भूतो ना भविष्यति। जैन दर्शन की वही एक मुख्यता है कि जैन दर्शन में सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, ये तीनों की त्रिवेणी जब तक नहीं मिलेगी, जब तक इसका संसार सही ढंग से कटने वाला नहीं है। सम्यक दर्शन के होने पर थोड़ा बहुत संसार कम हो सकता है, सम्यक ज्ञान के होने पर भी थोड़ा बहुत संसार कम हो सकता है, परंतु पूरी तरह से संसार की जड़ों को उखाड़ कर फेंकना है तो आपको अपने जीवन में चारित्र को अंगीकार करना पड़ेगा। और कहावत है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, एक एक पैसे से पैसा इकट्ठा होता है और धागे का एक एक तंतु बड़े विशाल कपड़े को बना देता है। ऐसे ही यदि आपको वास्तव में मोक्ष चाहिए, वास्तव में आप मोक्ष के रसिक हैं, तो आपको अपने जीवन में, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप आज मुनि बन जाएं, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि आप आज आर्यिका बन जाएं, लेकिन ध्यान रखना, यदि आपको मोक्ष चाहिए है, मोक्ष प्राप्त होना है, तो आपको अपनी पर्याय में मुनि अवश्य बनना पड़ेगा। क्योंकि स्त्री पर्याय से जैन दर्शन में मुक्ति नहीं है, मोक्ष नहीं है, लेकिन स्त्री पर्याय जिनको प्राप्त हो चुकी है और उनको आगे का रास्ता प्रशस्त करना है, क्योंकि सम्यक दृष्टि जीव मिथ्यात्व अवस्था में रहने, सम्यक दृष्टि जीव महिलाओं में और स्त्रियों में उत्पन्न नहीं होता है, भले ही तीर्थंकर की माँ क्यों ना हो। ध्यान रखना, तीर्थंकर की माँ ने बहुत पुण्य कमाया है, बहुत पुण्यशाली है वो माँ जो आगामी समय में तीर्थंकर को जन्म देगी।
परंतु उसका जन्म भी मिथ्यात्व के साथ हुआ है। बाद में भले ही उसने सम्यक को प्राप्त कर लिया है, और ऐसी स्त्री पर्याय से साक्षात मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है। लेकिन स्त्री पर्याय को प्राप्त होने वाली अवस्था जो उत्कृष्ट आरिकाओं के व्रत है, उसको अपने जीवन में उतार कर जो उसको संसार मिला है उस संसार को वो अब कम कर सकती है, और कम करने का पुरुषार्थ उसको करना पड़ेगा। भगवान रामचंद्र जी अपने कर्मों को नष्ट करके चले गए, क्योंकि उनकी अवस्था पुरुष अवस्था थी और पुरुष अवस्था से ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। यद्यपि पहले संयम को धारण सीता जी ने किया और सीता जी ने अपने जीवन में कोई छोटी मोटी साधना, छोटी मोटी तपस्या नहीं की। जितनी साधना, जितनी तपस्या सीता जी ने की है उतनी कोई नहीं कर सकता। लेकिन वर्तमान की जो उनकी पर्याय थी, उस पर्याय से साक्षात मोक्ष का टिकट उनके पास में नहीं था। इसलिए कुछ समय के लिए 22 सागर के लिए, उत्कृष्ट से 22 सागर और जघन्य से 20 सागर और मध्य में 20 और 22 के बीच की अवस्था, इतना समय तो कम से कम उनको संसार में रहना ही है, माने स्वर्ग में रहना है। और उसके बाद जहां भी उनका कल्याण का मार्ग प्रशस्त होगा वहां के क्षेत्र की भी आयु उनके साथ में लगी हुई है। कहने का अभिप्राय, जो संसार उनका बहुत ज्यादा था, बहुत विस्तार को प्राप्त था, ऐसे विस्तार से युक्त संसार को उस संयम को धारण करके उन्होंने अपने जीवन को उज्जवल और पावन बनाया। आज हमको भी अपना जीवन उज्जवल बनाना है, पावन बनाना है। आज संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ने जबलपुर में 14 अगस्त को 2021 में वृद्धों का उद्धार किया, क्योंकि अभी तक रास्ता अच्छे से नहीं खुला था।
सर्वप्रथम उन्होंने एक क्षुल्लक दीक्षा दी थी, लेकिन उनको समझ में आया कि वृद्धों को संभालना बड़ा कठिन है, तो उसके बाद उन्होंने वृद्धों को दीक्षा नहीं दी। लेकिन नेमावर से यह क्रम अब उन्होंने प्रारंभ कर दिया। और प्रारंभ करने का हेतु भी यही है कि वे अब स्वयं वृद्ध अवस्था को प्राप्त हो चुके हैं। यद्यपि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज शरीर की अवस्था को देखते हुए, शरीर की आयु को देखते हुए वार्धक्य अवस्था को प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन साधना, त्याग और तप उनका आज भी युवा है, जवान है। आज भी इस उम्र में वे एक आसन से बैठ गए तो बैठे रहते हैं, दिन में सोने का कोई उपक्रम उनके पास में नहीं है, यहाँ तक कि लेटते भी नहीं है। अवस्था उनकी भले ही वृद्ध हो, शरीर की अवस्था भले ही वार्धक्य को प्राप्त हुई हो, लेकिन तप, त्याग और संयम की साधना आज भी उनकी युवा है, जवान है। और ऐसी साधना उनके जीवन काल में सदैव हम जैसे भव्य जीवों को दिखती रहे, जिससे पुण्य का अर्जन होता है। तो बंधुओं, मैं आपसे बीच में यही कह रहा था कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, एक एक पैसे को जोड़कर पैसा इकट्ठा होता है और एक एक तंतु धागा को एकत्रित करके एक वस्त्र बन जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से आज आप मुनि नहीं बन पा रहे हैं, कोई बात नहीं, आप आरिका नहीं बन पा रहे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन अपनी शक्ति और सामर्थ्य को छुपाना भी नहीं चाहिए। अगर आपको कोई घर गृहस्थी की कोई चिंता है, कोई मोह है, कोई माया है, तो उसको धीरे धीरे कम करके अपना नैतिक आचरण व्यवस्थित रखना चाहिए। जब तक हमारा और आपका नैतिक आचरण प्रशस्त नहीं होगा, तब तक हमारे मोक्ष मार्ग का टिकट प्रारंभ होने वाला नहीं है। इसलिए आचार्य भगवंत कह रहे हैं, दुवि हम्पी मौके ओम, जो दोनों प्रकार के कारण माने निश्चय चारित्र और व्यवहार चारित्र जो बताए, उसको पालन करने वाला कौन है? तो मुनि। वे मुनि महाराज ही नियमा माने नियम से जाने पाऊ नदी उसका अभ्यास करते हैं, ध्यान में उसका अभ्यास करते हैं, उसको पाने की कोशिश करते हैं और प्राप्त कर लेते हैं। और वे ही मुनि उपदेश दे रहे हैं कि ऐसे मुनियों को प्रयत्न चित्त होकर पुरुषार्थ करके उस निश्चय चारित्र और व्यवहार चारित्र का ही अभ्यास करना चाहिए, ताकि आप ध्यान की अवस्था को प्राप्त हो सकें, आपके जीवन में ध्यान आ सके। तो इस गाथा का चिंतन मनन आपके जीवन में सदैव होता रहना चाहिए। दुव्यम पिमोकेहुम जाने पौनदि जब मुनि नियमा। ये मुनि शब्द को ध्यान रखना, मुनि लिखा है, गृहस्थ नहीं लिखा। इससे ज्यादा और क्या स्पष्ट आपको लिखाया जाएगा, क्योंकि चारित्र गृहस्थों को होता है, लेकिन वह चारित्र पूर्ण चारित्र नहीं कहलाता। वो पांच महाव्रत का चारित्र नहीं कहलाता, वो पांच समिति का चारित्र नहीं कहलाता, वह तीन गुप्तियों का चारित्र नहीं कहलाता है, केवल एक अभ्यास कहलाता है, जिसको एक देश चारित्र कह दिया गया है। लेकिन एक देश चारित्र वाला मुनि नहीं है, मुनि नहीं है, ये अपने को ध्यान रखना है। तो ऐसा ध्यान से प्राप्त कर लेता है, उस कारण से प्रयत्न चित्त होकर के हे भव्य जीवो, आप सब, तुम सब समवस है, उस ध्यान का अच्छी तरह से अभ्यास करो, जिसमें आपका चारित्र उज्जवल और निर्मल बने। किसी एक अवलंबन, किसी एक का आलंबन लेकर मन को केंद्रित करना। अब एक को अवलंबन लेने का मतलब क्या है? आप एक ही चीज के बारे में सोचिए। सरला वाक्य भगवान महावीर स्वामी के बारे में सोचते जाइए, वरुण पथ में स्थित भगवान के दर्शन करते जाइए। एक ही वस्तु का अवलंबन लीजिए, माने भगवान, माने भगवान जो सामने बैठा हुआ है, उनका रूप, उनका रंग, उनका रस, वर्ण, उनके 40 मूल गुणों का चिंतन मनन आपको प्रतिमा के सामने करना चाहिए। और जब प्रतिमा के सामने आप भगवान के गुणों का स्मरण चिंतन कर रहे हैं, तो उस समय मंदिर में अन्य लोग आपको नजर नहीं आएंगे।
दिखेंगे भी नहीं। लेकिन कुछ लोग तो मंदिर भगवान को देखने के लिए नहीं, दूसरों को देखने के लिए जाते हैं और खुद को भी अपने दर्शन दूसरों को कराते हैं। ध्यान रखना, ये मोक्ष मार्ग नहीं है। भगवान के पास में आकर भगवान से जब तक आप नहीं जुड़ोगे, जब तक भगवान से करंट अपना नहीं जोड़ोगे, आपने तार वहां पर लगाया नहीं है जहां से करंट आ रहा है और प्लग आपने लगा दिया। मेरे साथ भी हमेशा कई बार होता है कि मैं अपने मोबाइल को चार्ज करने के लिए डोरी लगा देता हूं और मैं सोचता हूं कि मेरा मोबाइल चार्ज होने लगा है, और कुछ समय के बाद देखता हूं तो जितना था उसमें दो चार प्रतिशत और घट जाता है। मेरे को बड़ा आश्चर्य होता है कि मैंने इतनी देर इसको चार्ज करने के लिए लगाया, लेकिन ये आगे बढ़ने की जगह पीछे क्यों बढ़ गया। जब उसकी खोज करता हूं तो देखता हूं कि जो बटन दबाना था उस बटन को तो दबाया ही नहीं है। जब बटन को नहीं दबाएंगे तो चार्ज कहां से होगा? प्लग में लगाने से थोड़ी मोबाइल चार्ज हो जाएगा, मोबाइल में डोरी लगाने से चार्ज नहीं हो जाएगा जब तक करंट नहीं जुड़ेगा। तो हमें और आपको करंट अपना जोड़ना है बीतरागी प्रभु से, भगवान से। तो मंदिर हम आए तो भगवान से वार्तालाप कीजिए, हे भगवान आपके छियालीस मूल गुण हैं, और कौन कौन से छियालीस मूल गुण हैं? उन छियालीस मूल गुणों का चिंतन, मनन, नाम उच्चारण करते हुए किसी भी एक चीज का अवलंबन आप लेंगे तो वो ध्यान की भूमिका बनना प्रारंभ हो जाती है। तो आप किसी एक का आलंबन कर मन को केंद्रित करने का नाम ध्यान है। ध्यान की परिभाषा क्या है? एकाग्र चिंता निरोधो ध्यानम, जो आचार्य श्री उमा स्वामी महाराज तत्वार्थ सूत्र में कहते हैं कि किसी एक आलंबन पर मन को केंद्रित करने का नाम ध्यान है। और उसके पर्यायवाची नाम कौन-कौन से हो सकते हैं? तो कहते हैं उसी को योग कह दो, उसी को समाधि कह दो, उसी को आत्मलीनता कह दो, आदि सब ध्यान के पर्यायवाची हैं। चाहे योग, चाहे समाधि, चाहे आत्मलीनता, ये सब उस ध्यान के पर्यायवाची नाम हैं।
ऐसे ध्यान से व्यवहार एवं निश्चय रत्नत्रय की सिद्धि होती है। ध्यान रखना, किसी एक पदार्थ का अवलंबन आप ले रहे हैं तो योग, समाधि, आत्मलीनता, ये तीनों की तीनों विशेषताएं जिसके साथ में है, तो ऐसे ध्यान से व्यवहार एवं निश्चय रत्नत्रय माने दोनों रत्नत्रय की प्राप्ति सिद्धि इस जीव को होती है। क्योंकि ध्यान के माध्यम से आत्मा में एकाग्रता, आत्मलीनता, समता बढ़ती है। समता रूपी धन वैभव उसी ध्यान से ही आता है। यदि मोक्ष मार्ग की प्राप्ति चाहते हैं तो ध्यान का अभ्यास करना चाहिए। हे भव्य जीवो, आप लक्ष्य बनाइए कि हमको करना क्या है। यदि हमें मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो उस ध्यान का अभ्यास करना चाहिए। ध्यान का स्वरूप समस्त राग द्वेष मोह रूप विकल्पों से रहित होकर एकाग्र चित्त होता है। उसके होने से बाह्य में तो हिंसा आदि पापों से निवृत्ति हो जाती है। जब आप ध्यान लगाएंगे तो आप हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील, परिग्रह जितने भी पाप बताए गए हैं उन सबसे तो आप बची जाएंगे, उनके विकल्पों से आप बचेंगे। और उसके बाद में जो आपका अंतरंग है वो अंतरंग में आत्म स्वरूप में स्थिरता होती है। तब व्यवहार और निश्चय रूप मोक्ष मार्ग होता है। तो आचार्य भगवंत कहते हैं दुविहम मौके हूँ, ऐसे दोनों प्रकार के हेतुओं को, कारणों को जो ध्यान के द्वारा अभ्यास से एकाग्र होता हुआ चिंतन मनन करता है, या उसको करना चाहिए। किसको करना चाहिए? मुनि। वे मुनिराज को ध्यान का अभ्यास करना चाहिए और आत्मचिंतन योग की साधना उसको करते रहना चाहिए। लक्ष्य निर्धारित जरूर रहना चाहिए कि हमें मुनि बनने के बाद करना क्या है, मुनि होने के बाद में हमारा लक्ष्य क्या है, हमारा उद्देश्य क्या है, क्यों हम मुनि बने हैं, क्यों हमने नियम और व्रत लिए हैं, इन का लक्ष्य निर्धारित करके अपनी आत्म साधना में लीन रहते हुए दोनों प्रकार के चारित्र का अवलंबन लेते हुए हमें ध्यान की एकाग्रता बनाना चाहिए। शेष चर्चा अगले सत्र में। बहुत प्यारी गाथा ये द्रव्य संग्रह की है और अब जितनी भी गाथाएं आपके बीच में और आएंगी वे बड़ी प्यारी प्यारी गाथाएं आएंगी। आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज उन एक एक गाथाएं जो अब आने वाली हैं उन्हीं गाथाओं में सामायिक करते रहते हैं, उसी गाथाओं का बार बार उच्चारण करते रहते हैं, बार बार उन्हीं गाथाओं का चिंतन मनन करते रहते हैं। माने उस गाथा में भी एकाग्रता, माने किसी एक का अवलंबन लेना है तो एक गाथा का अवलंबन ले लिया। आप ध्यान करने बैठे हैं, सामायिक करने बैठे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको अरिहंत सिद्ध आचार्य उपाध्याय की माला नहीं फेरना। अगर आपको वास्तव में ध्यान लगाना है तो केवल एक पंक्ति का उच्चारण करते रहना, प्रभु पतित पावन मैं अपावन, बस प्रभु पतित पावन मैं अपावन, प्रभु पतित पावन मैं अपावन। हे भगवान आप प्रभु हैं, पतित हैं, मैं अपावन हूं। ऐसा एक पंक्ति का अर्थ अगर आप बार बार दोहराते रहेंगे, बार बार चिंतन मनन करते रहेंगे तो वही आपकी ध्यान की भूमिका बन जाती है। तो किसी एक का अवलंबन लें और निश्चय और व्यवहार चारित्र का भी ध्यान रखना है, क्योंकि मुनि को ही ध्यान का अभ्यास होता है और वे मुनिराज ही ध्यान का अभ्यास करें, ऐसा आचार्य भगवंत ने हमारे बीच में बात रखी है। मैं तो आपको अपने हिसाब से बता रहा हूं कि भैया, क्योंकि मैं मुनि नहीं हूं और आप भी मुनि नहीं हैं, लेकिन जो हमारी और आपकी दशा है, जो हमारी और आपकी व्यवस्था है, जो अवस्था है, उस अवस्था में रहते हुए जितना नियम व्रत हमसे पल सकता हो उतने नियम व्रतों को निर्दोष पालन करने की कोशिश करना चाहिए और अपना कीमती समय संसार के कार्यों में न लगा के परमार्थ में लगाना चाहिए। शेष चर्चाएं अगले सत्र में, तब तक के लिए आपसे अनुमति चाहते हैं। जय जिनेंद्र, वंदना, सबको यथायोग अभिवादन। कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न, कोई शंका?